नमस्कार दोस्तो आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल में स्वागते तो दोस्तो आज मैं बताने वाला हूँ रोज प्याज का जूस पिने से तिन दिन में गायब हो जाएगी डाइबिटी इसके बारे में बताने वाला हूँ तो दोस्तो वीडियो को एंड तक देखते रहे तो दोस्तो डाइबिटीस के कारान कई लोगों को गंबिर स्वास्ते समस्या हो जाती है खास कर कई पुराने रोग भी आ रहे है इसलिए एसी समस्याओ से पीडित लोगों को कई तरह की सावध्यानिया का सामना करना पड़ता ह साथ ही खान पान पर विशेश ध्यान देना पड़ता है। इसके अलावा खान पान की आत्तों से भी बचना चाहिए। कम उम्र में मदुमें ओ जाता है तो कोलेस्टरोल, बलट, ब्लट स्प्रेसर, हार्ट अटेक और किड्ने की बीमार्या होने की संभावना रहती है। इसलिए आरवेदिक विशेशक्यों को दुआरा बताए गई विबिन परकार की जड़ी बुटियों का उप्योग करना चाहिए। बलट सुगर लेवल दिन बदिन बढ़ने से पुराने लोग भी हो जाते हैं। तो इने कंट्रोल करने के लिए आपको प्याज के रस का सेवन जरूर करना चाहिए। इसके गून्न कईतरे की स्वाश्थे समंश्याव से राद दिलाते हैं। मदुमो को नियंत्रीत करने के लिए रक्ट्र शक्रा के स्थर को नियंत्रीत करने में परतित दिन प्याज के रस का सेवन करे। इसे रोजना पीने से टाइप वन और टाइप टू के मरीजों को आराम मिलता है। प्याज में लोग ग्लाइसेमिंग इंडेक्स होता है। इससे पाचन समंदी समाशया भी दूर होती है। प्याज को कई तरह से खाया जाता है, इन बेकुंगा खाद्य पदारतों को तियार करना बहुदिक अठिन होता है इसलिए खाने की चीजों को स्वाधिस बनाने के लिए प्याज का इस्तेमाल करना चाहिए इसके गोण कई तरह की स्वास्ते समस्याओं से रात पुजाते है लेकिन हर रोज इसका जूस पीने से ना सिर्फ बालों की समस्या कम होती है बल्कि डाइबिटीज भी कंट्रोल में रहती है अगर आप स्प्याज को उबाल गर इसका जूस पिते हैं यह सरीर के लिए डिटोक्ष ड्रिंक की तरह काम करता है यह गरेलू उपाय जिस सरीर में केलोरी को कम करता है मदु में रोगियों के लिए भी फायदे मन देता है तो दोस्तों वीडियो में दी गई जानकरी गरेलू नुसको और सामन्यों जानकरी उपर आधारी थे इसे अपनाने से पहले डॉक्टर से इसला जरूर ले तो मिलते हैं अगले वीडियो में और नई जान कारे के साथ जेहिन जेह बारत